Hello, good evening everyone. A very good evening all of you. A very very good evening everyone. फटाफट जरा Telegram में शेयर कर देते हैं सेशन को, ठीक है जी। A very good evening all of you. यहाँ पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं UKSSSC JE का सिलेबस। बच्चों काफी समय से बच्चे ऑलरेडी पूछ रहे थे UKSSSC JE का सिलेबस डिस्कस करो सर, डिस्कस करो, डिस्कस करो। लेकिन यहाँ पे मैं आपको कारण बता देता हूँ, डिस्कस अभी तक हम इसलिए नहीं कर रहे थे क्योंकि UKSSSC JE के जो प्रीवियस ईयर पेपर थे बच्चों वो इसके इतने समकक्ष नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां पे जॉब जो थी वो रोडवेज में टायर, टायर निरीक्षक और टेक्नीशियन की पोस्ट थी, इसलिए पेपर जो आया था UKSSSC JE का, क्योंकि पेपर हमारे पास रखा है ऑलरेडी, हमारे उसमें 7 और 9 के आसपास सीट्स थी, उसमें 4 बच्चे हमारे एक ही बैच से निकले थे, उसमें सिलेक्शन ऑलरेडी। तो UKSSSC JE में ऑलरेडी हमारे 4 बच्चे पिछली बार वाले पेपर में जेई एज अ जेई निकले हुए हैं। लेकिन उनका जो पेपर आया था बच्चों वो एनालिसिस जब हम करते हैं तो उसमें मैक्सिमम ऑटोमोबाइल थी, लेकिन अब जो है वो पोस्ट रोडवेज की नहीं है, पोस्ट जल विद्युत टाइप की है, तो जिसकी वजह से अब पेपर आप ये नहीं कह सकते कि ऑटोमोबाइल बेस्ड आएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए उस पेपर का रेफरेंस लेना जो है वो इतना फ्रूटफुल नहीं है, जिस वजह से मैंने अभी तक सिलेबस डिस्कस नहीं किया था, ठीक है। पर अच्छी बात यह है कि UKSSSC JE ने सिलेबस जो है अपना डिस्कस ऑलरेडी कर दिया है, मतलब इश्यू कर दिया है। पर जैसे मैंने थंबनेल में भी कहा है कि सिलेबस मिल गया है, लेकिन, लेकिन एक बुरी बात यह है कि आप साइट में जाएंगे, देखिए साइट में जाएंगे और ये UKSSSC JE की साइट है, UKSSSC type करेंगे साइट खुल जाएगी। उसमें बाद, उसके बाद आप यहाँ पे सिलेबस पे टिक करेंगे, क्लिक करेंगे। सिलेबस में जब आप जाएंगे, ये सिलेबस पाठ्यक्रम लिखा है, तो यहाँ पे आपको नीचे इधर 1 2 3 4 5 6 7, सेवेंथ नंबर पे यहाँ पे दिख जाएगा syllabus number 40 UKSSSC 2021 junior engineer, click here. तो ये क्लिक करेंगे जब आप, तो यहाँ पे सिलेबस बच्चों आपका ओपन जैसे ही आप करोगे तो आपको ये फॉर्म, बच्चों जो भी नए बच्चे यहाँ पे इस नोटिफिकेशन को देख रहे हैं, मैं बता दूं कि ये पुराना फॉर्म है बच्चों, बच्चे भर चुके हैं इसे ऑलरेडी, ठीक है। तो यहाँ पे उत्तराखंड के अलावा और बच्चे अलाउड नहीं हैं, तो आप सिर्फ जिसने भर रखा है उत्तराखंड के बच्चों ने उसके लिए ये पेपर है, ठीक है। तो यहाँ पे सिलेबस पे हम जाते हैं, तो जैसा हमने कहा कि बहुत अच्छी बात है कि सिलेबस दिया, सिलेबस मिल भी गया, ये बहुत अच्छी बात थी, बहुत खुशी की बात थी। लेकिन, लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो लूप होल है वो ये है कि क्या सिलेबस इन्होंने डाला है। वाह, सिलेबस के नाम पे यहाँ पे देखिए बच्चों, ये पूरा जो भी एक लेटर है, तो एक औपचारिक लेटर जो है सचिव द्वारा साइन करा हुआ, ये तो है, अच्छी बात है। लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे सिलेबस के तौर पे, तो सिलेबस के तौर पे यहाँ पे हमारा सिलेबस एक ऐसा सिलेबस है कंप्लीट, जो एक अनंत खत्म ना होने वाला सिलेबस है। मतलब अब आप चलाते जाओ, इसे स्क्रॉल करते जाओ, ये सिलेबस कभी खत्म नहीं होगा।
दो सौ इकहत्तर पेज का सिलेबस है बच्चों, मतलब मजाक है कि सिलेबस है कि क्या है, ये टोटल दो सौ इकहत्तर पेज का सिलेबस है, ठीक है जी। अब देखो इसके पीछे का कारण क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सिलेबस के नाम पे यहाँ पे पूरा का पूरा डिप्लोमा का सेमेस्टर का जो है वो सिलेबस उठा के रख दिया है। एक तो होता है कि चलिए जो आपके पॉलिटेक्निक के सिलेबस में आया है, आता है उत्तराखंड के, वही आएगा। इसको तो सीधा एक लाइन में लिख देते कि वो आएगा तो चलता कि आपने जो fourth year, second year, third year में पढ़ा है वही आपसे पूछा जाएगा। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं किया गया है, यहाँ पे पूरा का पूरा सिलेबस ही उठा के रख दिया गया है, मतलब पूरी कॉपी ही उसकी वहां पे डाल दी गई है। अब जब आप कॉपी देखने पे आते हैं तो आपको पता चलता है कि पूरा का पूरा fundamentals of electric engineer first year से लेके फोर्थ ईयर तक का पूरा सिलेबस है बच्चों यहाँ पे। मतलब अगर आप इसको अपना सिलेबस मानेंगे वैसे तो आपको समझ नहीं आएगा, क्योंकि काफी बच्चे हमें मैसेज करके पूछ रहे थे सर लिस्ट ऑफ प्रैक्टिकल क्या है, बच्चे पूछ रहे थे सर लिस्ट हमारे सिलेबस में लिस्ट ऑफ प्रैक्टिकल में हमें क्या पढ़ना है, ठीक है ना। तो मैं बच्चों बता दूं ये सब आपको कुछ नहीं पढ़ना है, उन्होंने सिलेबस पूरा उठा के दिया है, ठीक है। तो यहाँ प्रैक्टिकल भी है, इवन रिकमेंडेड बुक्स भी है। देखिए यूके ट्रिपल एस सी एक अकेला एग्जाम है जहाँ पे कौन सी किताब से आना है ये भी पता है, ठीक है ना। सजेस्टेड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स, ये सब सेमेस्टर का लेखा जोखा है बच्चों, आपके कोई मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन इससे नहीं है। <coughs> लगता है यूके ट्रिपल एस सी वालों ने कोस दिया मुझे, खांसी उठ गई। <coughs> तो ये समझिए बच्चों, यहाँ पे जिस तरह का बढ़िया सिलेबस दिया गया है उसमें पहले आपको अपना सिलेबस ढूंढना बड़ा मुश्किल काम है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस जो है <clears throat> वो पूरा गवर्नमेंट का पॉलिटेक्निक का पूरे तीन साल का सिलेबस यहाँ पे उठा के दे दिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे किसी के कुछ समझ नहीं आ रहा है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स किस तरह के हैं, क्या है, तो बच्चों कुछ नहीं है ये सब, ठीक है ना, ये कुछ नहीं है, आपको अपनी ब्रांच ढूंढनी पड़ेगी पहले इसमें। तो इसलिए मैंने कहा ये डिस्कस कर लेते हैं भाई, क्योंकि बच्चों के तो पल्ले ही नहीं पड़ेगा कि क्या सिलेबस, मतलब एक सिलेबस की एक सिंगल कॉपी उठा के रखने में भी इतनी जहमत नहीं है कि चलिए भाई ठीक है आप पूरा सेमेस्टर का सिलेबस भी दे रहे हैं, तो इससे अच्छा तो ये लिख देते कि आपके चार साल में सेमेस्टर में जो सिलेबस फॉलो होता है वही आपका सिलेबस रहेगा, क्लियर है। या फिर सीधा सा ये है कि यहाँ से हर ब्रांच का सिलेबस उठाते और कॉपी करके एक पीडीएफ बना देते। लेकिन वही वाली बात है, ठंड बहुत है उत्तराखंड में, धूप भी सेकनी है जाके, तो बस यही होगा कि फटाफट जी शर्मा जी नौटियाल जी फटाफट जो है वो सिलेबस वहां से कॉपी मारो, उन्होंने कहा हाँ जी हो गया, डल गया सिलेबस, बस चलो आओ धूप में बैठे थोड़ा मूंगफली खाएं। मतलब कमाल है।
परीक्षाएं तो ऐसी होती हैं कि बहुत जबरदस्त कोई आईएएस की पोस्ट में बैठने वाले हैं हम इस पेपर के बाद, लेकिन हमसे इतनी ज्यादा वो है, मतलब उम्मीद है बच्चों से कि बच्चे बिल्कुल परफेक्ट कार्य करें और तब जाके किसी तरह से मेहनत करके यहां तक पहुंचे। लेकिन डिपार्टमेंट इतनी मेहनत भी करने को तैयार नहीं है कि सिलेबस तरीके से दे दे, अगर दे ही रहा है तो। अब ये ऐसा सिलेबस डाला हुआ है जिसमें आपको पहले अपना सिलेबस ढूंढना ही बड़ा मुश्किल है, कौन से प्रैक्टिकल, इवन इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी है बच्चों। ये देखो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मार्क्स, मतलब ये सेमेस्टर का सिलेबस है, तो आप पहले इसमें अपना सब्जेक्ट ढूंढे कहाँ हैं आप, मैकेनिकल कहाँ है। अभी 271 पेज में आप ढूंढते रहें कि वेयर इज योर सिलेबस। तो ये है बच्चों fundamentals of mechanical and civil engineering, ठीक है ना। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूं बच्चों आपका सिलेबस क्या रहने वाला है, क्योंकि ऐसे ढूंढना बहुत मुश्किल है आपके लिए। फिर भी चलते हैं, चलते रहो, खिसकाते रहो, आओ आते रहो। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, सारी ब्रांचें हैं बच्चों, सारी ब्रांचें, पूरा सेमेस्टर है भाई। डीसी मशीन, चलते रहो चलते रहो चलते रहो, आएगा क्या मैकेनिकल का सिलेबस कहीं, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स, <laughs> चलते रहो। ये देखो इंडस्ट्रियल इंस्ट्रूमेंटेशन, ये तो हमारी उम्मीद से भी, देखो इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी आ गया बच्चों, ठीक है ना। तो अब ये मत सोचना कि ये सिलेबस का पार्ट है आपका, ठीक है ना, ये कुछ सिलेबस का पार्ट आपका नहीं है पेपर के लिए, देख रहे हो एसी मशीन, डीसी मशीन। अब यहाँ पे आपको पहले अपना मैकेनिकल का सिलेबस ढूंढना ही महाभारत है कि आपको करना क्या है, मतलब किस होश हवास में ये डाला गया है पता नहीं। अच्छा एक बार हेडिंग देख लेते हैं कि कहना क्या चाह रहे हैं ताकि आपको पता चले। देखो सिलेबस पाठ्यक्रम फॉर लेटेस्ट एडवर्टाइजमेंट 20 मार्च 2021। तो जो लेटेस्ट एडवर्टाइजमेंट है आपका यूके ट्रिपल एस सी का, उसके अगेंस्ट ये सिलेबस है, ठीक है। जूनियर इंजीनियर का जो लेटेस्ट एडवर्टाइजमेंट है आपका, उसके अगेंस्ट जो है ये सिलेबस है, ठीक है, जिसमें पूरी दुनिया जहां का सिलेबस है। <laughs> सही बात है, इतना बड़ा नोटिफिकेशन भी नहीं है जितना बड़ा ये सिलेबस डाल रखा है। क्या बस क्या बोले, अब जितनी तारीफ की जाए कम है बच्चों। हमें गर्व है अपने उत्तराखंड में।
कि चीज़ें इतनी महान तरीके से प्रेजेंट की जाती हैं इतने महान डिपार्टमेंट द्वारा, और आप ऑफिस और बिल्डिंग देखोगे ना जाके आपका दिल खुश हो जाएगा, आपको लगेगा कि बस यहाँ से ज़्यादा बढ़िया काम, मतलब अंग्रेजों से ज़्यादा बढ़िया काम यही होता होगा, ऐसा लगेगा आपको। एक बार <laughs> आयोग की बिल्डिंग जाके देखो आप, आपको लगेगा कि अंग्रेज भी फेल हैं जिस तरह से यहाँ काम होता होगा। चलिए चलिए बच्चों, मेरे को लगता है मैंने सेशन जल्दी ले लिया, थोड़ा सा और ढूंढना चाहिए था पहले कौन से पेज नंबर पे है। <laughs> जियोलॉजी, अब आया आपका सिलेबस शुरू, ठीक है जी। आपके थर्ड पॉइंट वन से थ्री पॉइंट वन से आपका सिलेबस शुरू होता है बच्चों। तो सबसे पहले आपके सिलेबस में आप नोट कीजिएगा, that is you have a applied mechanics, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे अपना सिलेबस पॉइंट अप रखना चाहते हैं तो याद रखिएगा, यहाँ पे हम अलग से फाइल भी खोल लेते हैं कि यू हैव अ, कल हमने बात की थी एनएचपीसी की, तो आज हम बात कर रहे हैं यूके ट्रिपल एस सी जेई की। तो जहाँ पे आपके सिलेबस में सबसे पहली चीज रहेगी बच्चों अप्लाइड मैकेनिक्स, ठीक है, जिसका सिलेबस एक कॉमन सिलेबस है, ठीक है ना, जिसका सिलेबस एक कॉमन सिलेबस है मैकेनिक्स का, ठीक है ना। तो कोई नई चीज नहीं है, वही है, फोर्स सिस्टम है, मोमेंट है, फ्रिक्शन है, तो मतलब सिलेबस है। तो देखो डिप्लोमा में आपने मैकेनिक्स में जो भी पढ़ा है वो पूरा का पूरा आपको यहाँ पे करना होगा, ठीक है। जो भी डिप्लोमा में मैकेनिक्स में आपने पढ़ा है वो पूरा, मतलब सिलेबस आपके उत्तराखंड से, अगर आप डिप्लोमा तो है ही ना, तो उत्तराखंड के डिप्लोमा में आपने जो भी पढ़ा है बच्चों वो पूरा का पूरा आपका सिलेबस में रहेगा। बट अगर मैं हाईलाइटेड बोल दूं तो उसमें आपका मैकेनिक्स, मटेरियल साइंस, ठीक है, और आगे चलें हम लोग, एक सेकेंड, और आगे चलें हम लोग, that is next is your workshop technology, that is very important, जो कि UKPSC JE वाले बच्चों ने अब कर ही लिया है, तो वो इतनी समस्या नहीं रहने वाला है। But there is a workshop technology, clear. मैं अलग से लिखता जा रहा हूं इसलिए ताकि आपको लास्ट में जो है वो एक प्रॉपर सिलेबस मिल जाए, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो हमारा सिलेबस हो जाता है, मैं आपको अलग भी करके दे दूंगा ये सिलेबस, मशीन ड्राइंग। बट याद रखिए मशीन ड्राइंग बच्चों उतना लेवल पे नहीं आना है, यहाँ पे दिया जरूरी है क्योंकि सेमेस्टर का सिलेबस है तो ऑब्वियसली बात है दिया है, लेकिन याद रखिए आपके क्वेश्चन पेपर के हिसाब से आपको ईडी या मशीन ड्राइंग के बहुत हो सकते हैं तो बेसिक क्वेश्चन हो सकते हैं, तो मैं अलग से मार्क कर दे रहा हूं, लेकिन ये इतनी प्रायोरिटी में मत रखिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन जो है वो बहुत ज्यादा पहले भी नहीं आए हैं, ठीक है ना। तो मेन सब्जेक्ट्स में आप अभी फिलहाल यही रखिए। आगे चले हम लोग, ठीक है। तो मशीन ड्राइंग लिखा जरूर है, लेकिन आपको इतना ज्यादा करना नहीं है, ये याद रखिए। वो मैंने बोला ना सेमेस्टर का सिलेबस है इसलिए लिखा हुआ है वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट आप थर्मोडायनेमिक्स आपका रहेगा। थर्मोडायनेमिक्स का कंप्लीट सिलेबस है जिसमें अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स भी साथ में ही है, याद रखिएगा। थर्मोडायनेमिक्स में आपका बेसिक भी आएगा और अप्लाइड भी आएगा, steam turbine, steam condenser, air compressor, ठीक है ना। तो ये समझ लीजिए आपका यहाँ पे basic thermodynamics, basic thermodynamics and applied thermodynamics दोनों ही है, क्लियर है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट रहेगा अपने आप में, ठीक है। उसके बाद अगर आप आगे बढ़ते हैं तो ये बेसिक इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स है, ये आपको नहीं करना है, ठीक है ना। इधर आप आगे बढ़ते हैं, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल बिल्कुल आपका मेन सब्जेक्ट रहेगा। उसके बाद आप आगे बढ़ते हैं, अब देखिए इन चीज से कोई अंदाजा लगा सकता है कि करना क्या है उसे। ये अप्लाइड थर्मल इंजीनियरिंग है बच्चों, अप्लाइड थर्मल इंजीनियरिंग में आपका आईसी इंजन डाला हुआ है और आरएसी डाला हुआ है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे कर लीजिए, ये समझ लीजिए थर्मल को मैं थोड़ा सा आपके लिए ओपन कर देता हूं, कुछ इस तरह से है बच्चों, क्योंकि हमने जिस तरह से पढ़ाया है उस तरह से बता सकते हैं कि थर्मल इंजीनियरिंग अगर आप कर रहे हैं तो थर्मल इंजीनियरिंग में आप जो है वो बेसिक थर्मोडायनेमिक्स तो करेंगे करेंगे, साथ में steam turbine, steam condenser, compressor ये आप करेंगे, ठीक है। इधर अगर हम बात करें अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स में तो यहां पे याद रखिए आईसी इंजन और आरएसी दिया हुआ है, ठीक है, ये आपको करना होगा। सेवेंथ मैंने आपको बताया था सोम, ये आपके मेन सब्जेक्ट में रहेंगे, क्लियर है। आगे चलें हम लोग, आगे चलें हम लोग, तो ये आपका रेफ्रिजरेशन हो गया। देन उसके बाद जो है नेक्स्ट आपका आता है यहाँ पे सिविल इंजीनियरिंग छोड़ दीजिए। नेक्स्ट प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी बच्चों, प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी जिसमें आपका मशीनिंग है, लेथ है, ग्राइंडिंग है, फॉर्मिंग है, अनकन्वेंशनल मशीनिंग प्रोसेस है और आपका मिलिंग वगैरह भी है अलग से, जिग्स फिक्सचर वगैरह ये सब। तो ये आपका प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी कहलाता है। ये भी आपका जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट पोर्शन में रहेगा, तो यहाँ पे आप डाल सकते हैं दैट इज एट्थ नंबर पे प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, जिसमें कंप्लीट है आपका, ठीक है, समझ आई बात ना। नेक्स्ट हम आगे चलें तो हाइड्रोलिक्स एंड हाइड्रोलिक मशीन आ गया, फ्लूइड मैकेनिक्स और फ्लूइड मशीनरी दोनों, तो याद रखिएगा हाइड्रोलिक्स एंड हाइड्रोलिक मशीन, हाइड्रोलिक्स मतलब एफएम एंड हाइड्रोलिक मशीन मतलब टरबाइन एंड पंप। क्लियर है? ठीक है ना? बिल्कुल बच्चों, ग्रुप में मैं इसको अलग करके भी भेज दूंगा। जो लोग अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हुए हैं वो प्लीज जुड़ जाएं, क्योंकि वहां पे मैं इसकी जो फाइल है आपको अलग से भी सेंड कर दूंगा, पूरी फाइल भी भेज दूंगा और अलग से भी फाइल सेंड कर दूंगा। ठीक है, उसके बाद आपका आता है बच्चों यहाँ पे दैट इज मेट्रोलॉजी। ठीक है, दैट इज इंपॉर्टेंट, वो इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है, उसके बाद आपका आता है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग, जिसको आपको कुछ नहीं करना है। ठीक है, मेट्रोलॉजी के बाद मैं इधर कर देता हूं, टेंथ नंबर पे आपको करनी है बच्चों दैट इज कॉल्ड मेट्रोलॉजी। ठीक है, मेट्रोलॉजी के बाद आपका यहाँ पे है बच्चों कैड, कैड एनालिसिस। तो कैड को जो है आप थोड़ा बहुत अभी यहाँ पे रखेंगे, वैसे मैं कल यूट्यूब में करवाने वाला हूँ कल से, तो जितना करवाऊंगा बच्चों उतना कर लीजिएगा। तो कैड भी यहाँ पे मैं ले सकता हूँ क्योंकि आजकल एग्जाम में इसकी वेटेज भी बढ़ती जा रही है। क्लियर है? अगला है हमारे पास डायनेमिक्स ऑफ मशीन बच्चों। डायनेमिक्स ऑफ मशीन में आपका flywheel, basic concept, kinematics of machine के भी बेसिक कंसेप्ट इसी में आते हैं। तो एक तरह से आप बोलो इसे थ्योरी ऑफ मशीन। ठीक है, गियर ड्राइव, क्लचेस, बैलेंसिंग सब इसमें है। तो that is you can say it as a theory of machine. तो यहाँ पे आपका आ जाएगा बच्चों ट्वेल्थ वाला, that is theory of machine, tome, tome complete है। देन उसके बाद थर्टींथ में आप आ जाओ पोर्शन में आपका मशीन डिजाइन। तो मशीन डिजाइन का बेसिक ही आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, लेकिन हाँ बिल्कुल रहेगा तो है ही। तो that is you can say machine design. ठीक है, देन उसके बाद हम आ जाते हैं हमारे पास ऑपरेशन मैनेजमेंट करने की जरूरत नहीं है बच्चों, ऑपरेशन मैनेजमेंट किसी भी तरह से। ठीक है, नेक्स्ट आप आ जाओ यहाँ पे CNC machine and automation. No need कि इतना ज्यादा आपको सीएनसी मशीन पे फोकस करना है, बेसिक कर सकते हैं आप। मैं सिर्फ इतना डाल देता हूं कि basic of CNC, CNC machine का बेसिक्स आपको क्लियर होना चाहिए कि भैया किस तरह के प्रोग्राम होते हैं, क्या होते हैं। ठीक है ना, समझ आ रही बात ना। इधर हम आगे बढ़े, जैसे यहाँ तो सीएनसी एनसी में बहुत सिलेबस दिया है ना, इतना नहीं करना है, बेसिक जितना मैं आपको यूट्यूब में ही करा दूंगा उतना बेसिक। मेंटेनेंस इंजीनियरिंग में आपको कुछ नहीं करना है बच्चों, ये सब बाकी का पोर्शन आप छोड़ते चलिए। एंटरप्रेन्योरशिप में भी आपको कुछ नहीं करना है, वही आपका सेमेस्टर का सिलेबस आप जानते हैं अच्छे से। एडवांस मशीन डिजाइन वगैरह इनमें भी आपको कुछ नहीं करना है। ठीक है, चलते जाइए। ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का थोड़ा सा मैं कहूंगा पोर्शन देखने लायक हो सकता है, भले ही ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग पिछली बार बहुत ज्यादा आई थी, पिछली बार उसका कारण कुछ और था क्योंकि वहां पे वैकेंसी जो है थी वो ऑटोमोबाइल सेक्टर से ही थी, लेकिन फिर भी मैं कहूंगा कि एक बेसिक जो है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के हल्के फुल्के क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करके जाने चाहिए, क्योंकि भले ही ज्यादा नहीं आएंगे लेकिन फिर भी थोड़े बहुत जो है जरूर आएंगे। क्लियर है?
क्लियर है बच्चों? ठीक है। प्रोडक्शन की क्लास डिटेल में जमाल सर से करवा दीजिए। बच्चे क्लास कब किसकी करवानी है, कहाँ करवानी है, ये हमें इस तरह से डिसाइड नहीं करना होता है कि हमें जो अच्छा लग रहा है, ये इस तरह से डिसाइड करना होता है कि किस पेपर की नीड कैसी है, समझ रहे ना। बिल्कुल वो करवाएंगे, बहुत बेहतरीन करवाएंगे, लेकिन जिस तरह के पेपर की जब नीड होगी उस तरह से करवाएंगे। क्लियर है? और करवाएंगे बिल्कुल, क्यों नहीं करवाएंगे, ठीक है ना। यही तो हमारी यूएसपी है जिसको हम सही समय पे सही जगह पे यूज करेंगे। अभी जब फ्री मिल रहा है तो कोई नहीं देख रहा है, अब जिस दिन हम उसे पेड करेंगे उस दिन मजा लेंगे सभी बच्चे, फिर पैसे देंगे, ठीक है ना। तो सही है। अभी अभी देखो तुम बीस बीस बाईस बाईस लोग देखो, उसके बाद सौ लोग पेड लेके खरीदना, ठीक है ना। तो बिल्कुल ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे बच्चों याद रखिएगा, ऑटोमोबाइल के जब आप पढ़ोगे ना, और अगर बेसिक बेसिक भी करोगे तो बेसिक बेसिक में इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है मैं आपको बता देता हूँ। जब कभी भी किसी भी पेपर के लिए आप एक ऑटोमोबाइल बेसिक करके चलते हो तो इंपॉर्टेंट हो जाता है बच्चों, एक तो प्रोपेलर शाफ्ट और एक्सेल, उसमें यूनिवर्सल जॉइंट वगैरह हो गया, ड्राइविंग एक्सेल हो गई, ये थोड़ा सा देखना चाहिए। थोड़ा बहुत टायर्स के बारे में हल्का फुल्का पिछली बार आया था, लेकिन इस बार नहीं आएगा, ठीक है, तो इसलिए कंफ्यूज मत होना। एक हल्का स्टीयरिंग सिस्टम देखना जरूरी चाहिए, ठीक है ना, और सस्पेंशन सिस्टम से नहीं पर लेकिन बैटरी से, battery is an important part. पिछली बार कम से कम आठ दस क्वेश्चन बैटरी से आए हैं पिछली बार। क्लियर है, समझ आया? बिल्कुल। इस टाइम ट्वेंटी थ्री थाउजेंड लाइव हैं बच्चे, सबको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। क्लियर है? नहीं श्रेयांश, ईडी कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन ईडी को हम उस तरह से ही करके चलेंगे अभी जिस जिस तरह से पेपर की रिक्वायरमेंट है। ईडी कंप्लीट नहीं है वो, लेकिन उतनी रिक्वायरमेंट अभी फिलहाल के पेपरों में है, तो उसके बाद हम कैड को अपडेट करेंगे उसमें। क्लियर है? नाउ आगे चलें हम लोग यहाँ पे। तो इसके बाद बच्चों पावर प्लांट इंजीनियरिंग आपका अलग से दिया है, लेकिन मैं कहूंगा कि अगर आपने स्टीम टर्बाइन वहां कर लिया है तो फिर अलग से यहाँ पावर प्लांट करने की जरूरत नहीं है। रैनकाइन साइकिल जरूर आप वहीं पर पढ़ लेंगे, ठीक है, रैनकाइन साइकिल जो है वो आप वहीं पर पढ़ लेंगे, तो यहाँ अलग से पावर प्लांट करने की जरूरत नहीं है। मतलब आपको पावर स्टेशन कंट्रोल ये सब सीखने की जरूरत नहीं है, न्यूक्लियर पावर प्लांट है ना, तो ये सब मत करिएगा इस सिलेबस में, इस चीज से कंफ्यूज मत होएगा। लिखने को तो यहाँ मेगाट्रॉनिक्स भी लिखा है, लेकिन आपको ये सब नहीं करना है इस पेपर के लिए, UKSSSC JE वाले पेपर के लिए। क्लियर है? प्रोजेक्ट वर्क करिए बच्चों <laughs> सेमेस्टर का, ठीक है ना, एम्प्लॉयबल स्किल्स, बस बाकी सब चीजें फालतू की हैं, ठीक है, बाकी सब सेमेस्टर्स के यूज की ये चीजें दी हुई हैं, ठीक है ना, ये वापस शुरू हो गया आपका अप्लाइड मैकेनिक्स वगैरह। तो कुल मिला के जो मैंने आपको बता दिया बच्चों दैट इज एनफ, ठीक है ना। इन्होंने तो बहुत कुछ सोच के ये सब चीज़ें डाली हैं, तो इसको फिलहाल हम यहाँ पे वापस बंद कर देते हैं। तो जो मैंने आपको ये सिलेबस बताया बच्चों, तो this is the complete syllabus of your UKSSSC JE paper, ठीक है ना। तो उसके लिए आपको ये कंप्लीट पेपर जो है वो टेक्निकल में करना होगा। तो जो आपका टेक्निकल है उसमें आपको ये कंप्लीट तैयारी करनी होगी इन सभी सब्जेक्ट को लेके जितने मैंने यहाँ पे मार्क किए हैं आपके सामने। और वेटेज किसकी ज़्यादा रहेगी, तो बच्चों एज यूजुअल जो है वो वेटेज उन्हीं की ज़्यादा रहेगी। आपकी टोम हो गया, आपका हाइड्रोलिक्स एफएम हो गया, मेट्रोलॉजी हो गया, मैकेनिक्स हो गया, मटेरियल साइंस हो गया, वर्कशॉप टेक्नोलॉजी हो गया, थर्मल इंजीनियरिंग हो गया, अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स, सोम प्रोडक्शन, इन्हीं सब की वेटेज जो है वो ज़्यादा रहेगी। बाकी चार चार पांच पांच क्वेश्चन आपको ऑटोमोबाइल, सीएनसी, कैड, इन सभी से देखने को मिल सकते हैं। क्लियर है? समझ आ गई बात? समझ आ गई बात बच्चों? ठीक है जी, क्लियर है। तो जितना भी ये सिलेबस मैंने शॉर्टेड किया है आपके लिए, बस इसको फॉलो करेगा। अब इसकी डिटेल अगर आपको चाहिए तो तब आप उस कॉपी में देख सकते हैं कि इन सब्जेक्ट की डिटेल आपको क्या पढ़नी चाहिए, ठीक है ना। इसकी सारी डिटेल जो है वो वहां मौजूद है, ठीक है। तो वो डिटेल आप लोग पढ़ लीजिएगा, बस इतना आपको करना है टेक्निकल में। अब UKSSSC JE से रिलेटेड बच्चों अगर आपको स्टिल कोई और भी कंफ्यूजन रहते हैं, ठीक है ना, इन सब्जेक्ट्स के अलावा कि और कुछ आपको गाइडेंस चाहिए, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उसका दूसरा सेशन भी अरेंज करूंगा। मतलब आपकी कमेंट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बच्चों सारे सेशन पेपर वाइज ऐसे ही होंगे। तो आपके पेपर के सारे सेशन मैं लूंगा, लेकिन वो तभी ले पाऊंगा जब आप कमेंट में रिस्पॉन्ड करेंगे कि सर हमें ये प्रॉब्लम है, इस पे ये सेशन बता दीजिए, तब अगला सेशन उसी हिसाब से आएगा, ठीक है। Thank you very much.